सन 1857 की क्रांती का दमन करने में अंग्रेजों को लगातार सफलता मिल रही थी इसका मुख्य कारण था हमारी आपसी फूट और हमारे ही लोगों द्वारा अंग्रेजों की मदद जासी के किले पर लहराता स्वाधीनता का हरा जंडा अंग्रेजों की आँख का कांटा बना हुआ था छे जन्वरी 1858 को सरहुरोज एक विशाल सेना लेकर मौँ छावनी से जासी के लिए रवाना हुआ रास्ते में रायगर्ट, सागर्ट, बानपुर, चंदेरी आधी विजय करता हुआ वो बीस मार्च को जासी के पास पहुँचा जासी में उस समय मध्य भारत के क्रांतिकारियों का केंद्र था और रानी लक्ष्मी बाई के साथ आसपास के अनेक वीर क्रांतिकारी मौजूग थी रानी लक्षमी बाई को जैसे ही सर्हूरोस के आने की खबर मिली उन्होंने जहांसी के आसपास का तमाम इलाका खाली करवा दिया जिससे शत्रू को रसत आदी ना मिले लेकिन कुछ राजाओं ने अंग्रेजूं की इतनी मदद की कि उन्हें जहांसी तक पहुचने में कोई कठिनाई नहीं हुई उधर रानी जहांसी का होसला बुलंद था वो ना सिर्फ क्रांती कारियों का नित्रत्व कर रही थी बल्कि हर काम के निकरानी भी खुद ही करती थी उनके साथ पुरुषवीर ही नहीं बलकि महिलाएं भी थी जो युद्ध कला में प्रशिक्षन ले रही थी और मोर्चे बंदी में बड़ी तेजी से काम कर रही थी 24 मार्च 1858 को जांसी की प्रसग्ध तोग घन गरच ने अंग्रेजों की सेना पर गोले बरसाने शुरू किये 25 मार्च को अंग्रेजों ने भी जवाबी हमना किया 26 मार्च को कमपनी की सेना ने शहर के दक्षणी फाटक पर इतनी जबरदस्त गोला बारी की कि छांसी की तोपों को बहर जाना पड़ा तब पश्चिमी फाटक के तोपची गुलाम गौस खाने अपनी तोप का मूँ अंग्रेजी सेना की ओर कर दिया गुलाम गौस खान की गुलंदाजी के सामनी कमपनी की सेना नहीं ठहर सकी और उसकी तोप में चुप हो गए गुलाम गौस खान की इस बहादुरी से खुश होकर रानी ने उसे सोने का कड़ा इनाम दिया था 28 और 29 मार्च को भी जांसी की तोपों ने दुश्मन को भारी नुक्सान पहुं जाया किन्तु अगले ही दिन अंग्रेजों की तोपों ने नगर की दीवार का एक हिस्सा तोड़ दिया इससे जांसी की सेना का मनोबल ठोड़ा कमजोर तो हुआ लेकिन रानी के नित्रित्व में रातों रात ग्यारा मिस्त्रियों ने कम्बल ओड़कर दीवार को ठीक कर दिया सवेरा होते ही जासी की तोपे फिर करजने लगी अंग्रेजों ने भी पूरी ताक्वत से अपना आक्रमन शुरू कर दिया दोनों और के लोग मारे गए फिर भी रानी लक्ष्मी बाई सभी मोर्चों पर खुट जाकर सेनिकों का होस्ता बढ़ा रही थी तीन अप्रेल को जासी के स्थिती कमजोर होने लगी अंग्रेजों की विशाल सेना और गोला बारूत के आगे क्रांतिकारी सेना का टिक पाना मुश्किल हो गया फिर भी रानी घोडे पर सवार होकर अपनी सेना के सिपाहियों और अपसरों के होस्ते बढ़ा रही थी और बिजली की तरह सभी मोर्चों पर पहुँचकर जरूरी आदेश दे रही थी उस दिन शहर के सदर दर्वाजे पर अंग्रेजों ने भारी मोर्चा बंदी की थी नगर की दिवार पर सीड़िया लगा ली थी और उनसे चड़कर अंदर आने की कोशिश हो रही थी किन्तु जहासी की दिवारों से गोलों और गोलियों की इतनी जबरदस्त बहुचार हुई कि अंग्रेजों की सेना को पीछे हट जाना पड़ा किन्तु उधर दक्षणी दर्वाजे पर किसी विश्वास खाती ने द्वार खोल दिया और अंग्रेजों की सेना नगर में विजय का डंगा बजाती हुई खुस गए रानी ने किले की दिवार पर से नगर निवासियों पर कंपनी की सेना के जुल्म देखे उन्होंने तुरंत एक हजार सिपाही लिए और मुकाबले के लिए बढ़ी अब तलवारों और बंदूकों की लड़ाई शुरू हो चुकी था रानी ने इतनी बहादुरी से युद्ध किया कि अंग्रेजी सेना को पीछे हटना पड़ा किन्तु रानी के कई वीर सरदार और बहादुर तोपची इस युद्ध में मारे गए उधर उत्तर दिशा का सदर दर्वाजा भी खुल गया और कंपनी की सेना वहाँ से आगे बढ़ने लगी रानी ने सोचा कि विश्वास घातियों के कुछक्र के कारण अब और यहां ठहरना संभव नहीं रह गया है इसलिए यहां से निकल कर कहीं और जाएं और वहां से क्रांति का संचालन करें उसी रात को रानी लक्ष्मी बाई ने जहांसी छोड़ने का निश्चे किया उनकी दो सहेलिया सुन्दर और मुंदर और दस पंधरा सवार भी उनके साथ जाने को तैयार हो गए आधी रात के समय रानी ने अपनी पीच पर दत्तक पुत्र दामोदर राव को बांधा और कले की दिवार से हाथी की पीच पर कूत पड़ी उनका प्यारा सफेद खोड़ा तैयार था साथ जाने वाले वीर भी तैयार थी अब रानी कालपी की ओर बढ़ी उधर लेटिनेंट बोकर को जैसे ही पता लगा उसने रानी का पीचा किया सवेरा हुने तक रानी मांडेर गाउन पहुची जहां दामोदर राव को दूत पिलाया किन्तु तब तक पीचा करते हुए लेटिनेंट बोकर के आने की खबर मिले जब लेटिनेंट बोकर और रानी का आमना सामना हुआ तो रानी ने अपनी तलवार के एक ही बार से उसे मार किराया अंत में उसके साथी भी सिरवर पेर रख कर भागी सारा दिन और आधी रात तक लगातार दोड़ता हुआ राणी का घोड़ा कालपी पहुँचते पहुँचते ही गिर कर मर गया राणी को इससे बहुत दुख हुआ कालपी में उस समय नाना सहाब के भतीजे राव सहाब और सिनपती तात्यटों पे मौझूद थे राणी ने उनके साथ बैच कर सारी स्थिती पर विचार किया उधर बांदा के नवाब शहगड़ और बानपुर के राजा भी अपनी अपनी सेना लेकर कालपी आ गए सरहुरोज अपनी सेना लेकर कालपी आ गया वहां रानी के नितरित्व में क्रांतिकारी सेना ने घमासान युद्ध किया. अंग्रेजों की सेना के हुसले कमजोर पड़ गए. किन्तु उन्होंने संगठित होकर फिर से हमला किया. और क्रांतिकारी सेना को हार कर पीछे हटना पड़ा. 24 मई को कमपनी की सेना ने कालपी में प्रवेश किया रानी लक्ष्मी बाई अपने साथियों को लेकर कालपी से निकल गई उधर तात्य टोपे चुपचाप गौलियर पहुँचे और सिंध्या की सेना तथा गौलियर की जनता को क्रांती सेना का साथ देने के लिए तयार कर लिया गोपालपूर में तात्य टोपे ने रानी लक्ष्मी बाई और राव साहब को बताया कि गौलियर की सेना की मदद से हम कमपनी की सेना को हरा सकते हैं ग्वालियर पहुंचने पर ख्रांतिकारी सेना का बड़े हर्ष से स्वागत हुआ। ग्वालियर की ख्रांतिकारी सेना ने पूरी मदद के तयारी कर रखी थी। तीन जून 1858 को ग्वालियर के फूल बाग में बहुत बड़ा दर्बार हुआ। इस दर्बार में रुहेला, राजपूत और मराचा पल्टने भी मौजूद थी। नाना सहाब के भतीजे राव सहाब को पेश्वा का प्रतिनदी मान कर सम्मानित किया गया। तात्या टोपे को प्रधान सेनापती बनाया गया। और बीस लाख रुपए सेना में बागी गया। उधर सरहिरोज ने निश्चे किया कि इस समय तुरंत ग्वालियर पर हमला करना चाहिए। उसे तात्या टोपे की संगठन शक्ती का सबसे जाधा डर था। इधर रानी लक्ष्मी बाई ने राओ सहब आदी सभी को चेतावनी दी कि ये समय फुर्सत में बैठने का नहीं है। बलकि सेना को मुकाबले के लिए संगठत करना जरूरी है। किन्तु रानी की इस सलाह पर उन लोगों ने धान नहीं दिया। आखिर सरहुरोज अपनी सेना लेकर ग्वालियर पहुँच गया। क्रांतिकारी सेना तयार नहीं थी। फिर भी तात्य टोपे ने आगे बढ़कर मुकाबला किया। किन्तु क्रांतिकारी सेना हार गए। 17 जून 1858 को रानी लक्षमी बाई और सेना पती जनरल स्मित का मुकाबला हुआ। रानी की दोनों सहेलियां सुन्दर और मुंदर भी साथ थी। स्मित ने कई आक्रमन किये। किन्तु रानी लक्षमी बाई ने हर बार उसे पीछे खदेर दिया। इतिहासकार लिखते हैं कि उस दिन सुभा से शाम तक रानी लक्षमी बाई घोड़े पर सवार युद्ध भुमी में अधभुत वीर्ता के साथ लड़ती रही और विजय है। 18 जून को जर्नल स्मिथ और अधिक सेना लेकर फिर से गौलियर के पूर्वी फाटक पर पहुंचा। उस दिन दरसल अंग्रेजों ने कई मूर्चे खोल दिये थे। इस बार जर्नल स्मिथ के साथ सर क्यूरोज भी था। कहते हैं उस दिन सवेरे जब रानी अपने दोनों सहेलियों के साथ शर्वत पी रही थी तो खबर आई कि कम्पनी की सेना बढ़ी चलिया रही है। बहुत बढ़ी फौज है। रानी ने तुरंथ शर्वत का कडोरा फेंग दिया और युद्ध के लिए निकल पड़ी थे। एक अंग्रेज प्रत्यक्ष दर्शी लिखता है। तुरंथ सुन्दर रानी मैदान में पहुँच गए। उसने बार बार तुर्फानी गती से सरहुरोज की सेना पर हमला किया। लेकिन उसके सेनिकों की तादाद लगातार कम हो रही थी। आखिर रानी लक्ष्मी भाई चारों ओर से खें गए। लेकिन रानी ने फिर भी मकाबला किया। उस समय रानी की दो सहीलियां और 10-15 सवार ही शेश थी। रानी तलवार से अपना रास्ता साफ करती हुई आगे पढ़े। अंग्रेज अभी भी उनका पीछा कर रहे थी। रानी की कती इतनी तेज थी कि अंग्रेजों के लिए उन्हें छूपाना भी मुश्किर हो रहा था। लेकिन आगे नाला आ गया। और रानी का घोड़ा नया था। उसने बहुत कोशिश की कि घोड़ा नाला पार कर जाए। लेकिन घोड़ा अड़ गया। तब तक, पीछह करते हुए अंग्रेज सैनिक वहाँ पहुँच गया。 तभी एक अंग्रेज सैनिक ने पीछे से रानी के सिर पर वार किया। सिर का दाहिना भाग अलग हो गया। फिर भी रानी ने घूंकर एक वार में ही उस सैनिक को मार दिया। तभी एक और वार हुआ और रानी खून से लटपत हो गया घोड़े से गिर्ते गिर्ते भी रानी ने उस अंग्रेज सेनिक को भी मार दिया तब तक रानी लक्ष्मी भाई का वफादार नौकर राम चंद्र राव देशमुक पहुच जुका था घायल और बेहोश रानी को उठाकर वो पास ही एक साधू की कुटिया में ले गया ताकि उनका मृत शरीर अंग्रेजों के हाथ न लगे 1857 के स्वतंतता संग्राम में जासी की रानी लक्ष्मी भाई का बलिदान कभी भुलाया नहीं जा सकता